एक बार की बात है, एक जीवन्त छोटे शहर में लिली नाम की एक उजवल और प्यारी लड़की रहती थी। लिली का दिल जिग्यासा से भरा और सीखने के लिए उच्सुक मन था। वह अपने स्कूल और उन कारनामों से प्यार करती थी जो हर दिन उसकी प्रतीक्षा करते थे। एक सुनरी सुबा, जब लिली कक्षा में अपनी मेज पर बैठी थी, उसके शिक्षत ने घोष्णा की कि सारे बच्चों को पूर्ण किये गए ग्रिहकार्य को सौपने का समय है। लेकिन लिली के निराश हो गई उसे एहसास हुआ कि वह अपना काम करना भूल रही थी। उसके उपर घबराहट चा गई। और उसने महसूस किया कि घबराहट में उसके पेट में एक दर्ध होने लगा है। जैसे ही टीचर ने प्रत्यक छात्र से ग्रिहकार्य एकत्र किया, लिली का दिल और गहरा हो गया। वह जानती थी कि उसने खुद को और अपने शिक्षक को निराश किया है। जब शिक्षिका को लिली के अधूरे ग्रिहकार्य का पता चला, तो उसे उसकी पहली सजा दी गई एक कड़ी चेतावनी और अवकाश के दौरान पूरा करने के लिए अतिरिक्त काम। उदासी और गुसे के मिश्रण को महसूस करते हुए, लिली भारी मन से स्कूल के बाद घर वापस चली गई। जैसे ही लिली की माने अपनी बेटी के उदास चेहरे की एक ज़लक देखी, उसे लगा की कुछ गड़बढ है। उसकी आखों में चंता के साथ उसने धीरे से पूछा, आज स्कूल में क्या हुआ, मेरी प्यारी लिली। दुखी मन से लिली ने अपने ग्रिहकार्य और परिणामी सजा को भूलने की कहानी साजा की। अपने आप में निराशा व्यक्त करते हुए लिली की आखों में आसु आ गए। लिली की भावनाओं के भार को समझते हुए उसकी माने उसे अपने पास बुलाया और ध्यान से सुनती रही। सुखदायत आवाज के साथ लिली की मा ने उसे आश्वस्त किया कि गलतिया करना सीखने और बढ़ने का एक हिस्सा है उन्होंने समझाया कि हर कोई गलतिया करता है और जो सबसे ज्यादा माइने रखता है वह यह था कि आपने कैसे प्रतिक्रिया दी और उस गलती से आपने क्या सीखा लिली की माने उसे याद दिलाया कि वह इस थिती को बदलने में सक्षम है दोनों स्टडी रूम बैठे थे लिली की मा उनके साथ थी जब लिली असाइन्मेंट पूरा करने पर काम कर रही थी धैर्य और मार्ग दर्शन के साथ लिली की माने उन्हें अवधारनाओं को समझने में मदद की और लिली को हर कदम पर प्रोचसाहित किया धीरे धीरे लेकिन निश्चित रूप से लिली को समझ आने लगा उसका असाइन्मेंट भी पूरा हो गया था जैसे ही उन्होंने काम खत्म किया लिली की माने देखा कि उनकी बेटी की आमखों में खुशी लौट आई है अपनी उपलब्धी का जश्न मनाने और लिली को कुशी देने के लिए उन्होंने लिली को उसकी पसंदीदा मिठाई की एक प्लेट के साथ आश्चर्यचकित कर दिया स्वादिष्ट घर की बनी मिठाई जिसने लिली के चेहरे पर मुस्कान ला दी हावभाव की मिठास और व्यवहार के स्वाद ने लिली के दिल को खुशी से भर दिया उसने महसूस किया कि उसकी मा का प्यार और समर्थन किसी भी कठिन परिस्थिती को विकास और खुशी के अवसर में बदल सकता है लिली का उत्सा बढ़ गया और उसने द्रिड संकल्प की एक नई भावना महसूस की उस दिन से लिली समझ गई की गलतिया दुनिया का अंत नहीं थी अपनी मा के अटूट प्यार और मार्गदर्शन के साथ वह चुनोतियों का सामना कर सकती थी उनसे सीख सकती थी और एक मजबूत और अधिक लचीले व्यक्ति के रूप में विक्सित हो सकती थी और इसलिए लिली और उसकी माने विप्रीत परिस्थितियों पर विजई की मिठास को साजह किया उन्होंने एक साथ सीखने की यात्रा को अपनाया, उन अन्मोल पलों को संजोया जो उन्हें करीब लाए और प्यार और समझ के गहरे बंधन को बढ़ावा दिया अगर आपको मेरी कहानी पसंद आई हो तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेर करना मत भूलना